हलो फ्रेंट्स वेलकम टू स्मार्ट नोगरी चैनल दोस्तों आज हम इस वीडियो में आपसे चर्चा करेंगे देलवे प्रोडेक्शन फोर्स के जो सहाय कॉंस्टेबल की भरती चल रही है जियां दोस्तों उसके ट्रेट टेस्ट के बारे में जियां दोस्तों यह experience वीडियो चर्चा करते है ताकि आपको उनसे कुस्छ सीखने को मिले साती ही दोस्तों आज कि वीडियो में हमने दिल्ली और कपुर्थला से बच्चों से बात कि है और उनका अनुभाव है वह ही आपको बताने वाले हैं नहीं है कि क्या जो एक्जामिनेयों को जो इंप्रेस कर पाते हैं अपने टाइमिंग मेनेजमेंट के वज़े से चली स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को उस्टे पहले दोस्तों मैं आप से रिक्वेस्ट करूँगा कि अभी तक आपने स्मार्ट नोगी चैनल को सबस्काइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि स्मार्ट नोगी चैनल पर आपको आर्पीफ से समंदित सभी प्रकार की जो भी अपडेट आते हैं उस सबसे पहले मिल जाती है साथ ही दोस्तों सरकाइनों के समंदित कोई भी जब नहीं निटिफिकेशन आती या कट आता है तो हम आप को जो है सेंटर के बाद पहुंचने पर आपके डॉक्या के लगेंगे ताकि हर एक नया व्यूवर्स जो है हमारी इस वीडियो के मादम से पूरी नौलेज मिल सके सबसे पहले आपको अपना दस्वी का माकसित तया रखना है उसके बाद आपका एडमिट कार्ट जिया तो बहुत इंपॉर्टेंट है बीना उसके आपको जो है एक्जाम सेंटर में घुषने का मौका ही नहीं दिया जाएगा तो यह दो चीजे होंकर यह बाता है तीसरी चीज जो है आपका का सटिफिकेट का सटिफिकेट आपको रखना है वो भी सेंटरल के फॉर्मेट में चौत आपको हॉल में प्रवेश दिया जाएगा जिया दोस्तों तो हम स्टार्ट करते इस वीडियो को सबसे पहले मैं यह बता दूँगा कि आज जो है चार सो से लेके साड़े चार सो के आसपास जो है स्टूडेंट आये हुए थे बेश के बैस में डिवायट करने के बाद जो हरज तो बथे जाता है उन्हें ऐस स्टूडन को रखा जाता है अब आपका बैच नमने आपको 13 तो उन्हों ने पता है जब 7th batch का नंबर आया तो हमें क्या है क्लाइन से खड़ा कर दिया गया उसके बाद जो है एक्जामियर के जो हॉल बना था जिसमें जो है ट्रेटेश चालू था जिस हाँ पे वहां जाने से पहले हमें एक राउन से गुजनना पड़ रहा है वह है मसा कैंप्यशन है लुद ऑने मसाले का नाम चोग जाते है या नहीं बता पाते ही है तो आपको वही से बाहर का लासсть दिखा या जाता है कि आप जया सकते हैं अप यह हो गया और दूसरी चीजर बताते है की वहां पर वैजीटेबल पार मेंशाए उनके दुके बारे में पू जाता है तो आप जो में में मसाले हैं उन्हें पढ़ लीजिए मैं तो कहता हूं आप रवाइस कर लीजिए देख लीजिए कैसे देखते हैं तकि आपको वहां पर डाउट ही नहीं अगर उन्हें मसाले चेंज भी कह लिए जो ट्रेनिंग मसाले होते हैं जो इंपॉर्टन यूस के जाते हैं वहीं पुछे जाते हैं बट आप एक बार रिफेर्स कर लीजिए कि असी कैसी मसालों जो है गूगल पर जाकर सर्च कर लीजिए या फिर आपको बाहर जो है लगाया रहता है बकेट में या फिर आप भरनी में देखेंगे तो भरनी के उपर चिपकाया रहता है कागज पर लिखकर इस मसाले का नाम यह है तो यह हो गए आपकी मसाले और वेजिटेबल्स के नाम तो आप इन चीजों को तो आप अच्छी तरह से एक्जामिंग कर सकत तो यह होता है आपको 20 जो है बैच उसमें दर्दर स्कॉर के डिवाइड करने के बाद कुछ लोगों काम बाढ़ दे जाता है कुछ लोगों काम दूसरा होता है तो यहां पर हमारे जो स्टुडेंस का था आटा सानने का अब हम बताते है आपको आटा सानने के लिए एक खो होता है क्या आटा मिले गली हो एक मिनिट को समय दिया जागा क्या चाहिए इस रोटी को इसे रोटी बनाना यह यह बना सकते हैं कि आपको त्यारी हाथ में छिपकश को इस पपके हाथ जो है साफ रहे है इस तो जो है बता है आपको 60 सेकेंड है और 60 सेकंड ये आपकोdar तो इसे क्या होता है जो है स्टूडेंस है वो हॉस्टल में रहते हैं तो उन्हें प्रैक्टिस नहीं थी जिसके वजह से उन्हें काफी दिख्ट हुई और उनका सइद जो है का नृ कि पारी है एक मिनट पे अब हुआ है कि त्रेट यह हैं एक मिनिट पर पर दोस्तों है तरश राफ़ को बीटेट है कि है महीं आप किन जरушंके बाइब की दोस्तों गण। एक मिनट में आपसे चैलेंजिंग काम हो पा रहा है या नहीं नहीं हो पा रहा है था उसे और बिखावट केजाते हैं जितने ही आप प्रैक्टिस करेंगे अतना ही Umud कबल करना एक पर Cool All अब भी से घर से प्रैक्टिस करके जाये ताकि वहां पर सामने आप यह करा आप यह ना पूरा ही है तो यह सब चीजा को आपको क्ठोर करना है दोस्तों सीखना है 7 पर दोस्तों तो कि लोग अच्छी तरह से फेट नहीं पारें जब आप आमलेट के लिए खोरी में जब आप आमलेट फोड़ते हैं उसमें नमक मिलाइए जितने अच्छा आप उसको फेटेंगे आप उसे 10-15 सेकंड जो है दीजिए और भूर तेजी के साथ जिया दोस्तों स्लोली स्लोली से अब आपको पता है आप घर पे देखिए अंडा काटी है अंडा में जाके नमक डाली तो जाके वह जमा हो जाता है जितनी अच्छी से फेटेंगे तब ही जाकर मिक्स होता है तो यह चीजे आपको ज्यादा ध्यान दखनी है उसके बाद और आपको लेना है तावे पे डाल तो यह काफी दिक्कत हो रही है आपको बहुत फोकस करने वाली है तो दोस्तो उमीद करता हूं कि आपको जो है आमलेट और रोटी से समझदी जो भी चीज़े हैं आपको समझ में आ रहे हैं अब हम बात करने वाले हैं दोस्तो सब्जी के बारे में क्या हो रहा है कि सब्ज सब्सक्राइद दिए लॉकी को लोग काट नहीं है ईसा परकार आपको काटना है दोसलों बात करतें है रोकी तो बन गई ज्यान दोस्तों आपने एक minute का जो challenge तो ले लिया आप रोटी को जो है मोटाई गुलाई और फुलना चाहिए जिए दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे मोटाई के बारे में रोटी की मोटाई कितनी होनी चाहिए आप सभी को पता है कि examiner को सीब एक मौका चाहिए अगर हलका सा भी उनके से लगा फिल कियें कि नहीं रोटी बहुत मोटी है तो वो आपको रिजट कर दे रहे आपने काफी वीडियो में देखा भी होगा काफी students के अपने experience सुना भी होगा तो रोटी की जो मोटाई होने चाहिए वो नॉर्मल होने चाहिए तो ज़्यादा पतली भी नहीं ज़्यादा मोटी भी नहीं एक medium size में आप रख सकते हैं आप जो feel करते हैं आप जाते हैं किसी घर में देखिए किसी sister से या अपी अपने mom से या कुछी से देखिए किस पका जो है रोटी की size होती है proper उसी size में आपको रोटी बनाना है और रोटी आपको अच्छी तरह से पकाना है दोस्तों चारों तरब से आपको अच्छी तरह से पकना चाहिए examने वो भी चेक कर अपने हातों से दबाता है अगर आपने रोटी बीच में से पकाके फुला लिया और साइट चाहिए से आपको अच्छा है तो भी दोस्तों आपको बाहर का रासा दिखा जिया जाएगा तो इन सब चीजों को आपको नोटी बाहरी की से करना है ताकि यह सब गलतियां आप वहां पर जाकर ना करें तो उमीद करता हूं आपको रोटी ओमलेट और एक मिनट का जोई चैलेंज है यह आपको समझ में आ गया अच्छी तरह से अगर आप भी भी कोई डाउट है दोस्तों वीडियो नीचे कमेंट कीजिए हम आपको वापस से कुछ ना कुछ जो है उससे समंदी जो है रिलेटेड वीडियो आपको सेन करेंगे ताकि आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाए तो मिलते हैं दोस्तों अपने नेक्स वीडियो में एक नई एक्सपेरियेंस के साथ थ झाल